हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम लोग Multiplexer के बारे में पढ़ेंगे। Multiplexer is also known as MUX और selector. Okay, this is very very important topic. बहुत बार GATE एग्जाम में इससे क्वेश्चन पुट हुए हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे तो आपको अपने आप से पता लग जाएगा। ठीक है, तो बहुत ध्यान से बहुत आराम से इस टॉपिक को करना। एक बार और बोल रहा हूँ, Multiplexer को हम लोग MUX भी बोल सकते हैं और सिलेक्टर भी बोल सकते हैं। मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, मैं इन पॉइंट्स को भी एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन पहले मैं थोड़ा सा फ्री स्टाइल से आपको चीजें समझा देता हूं। ठीक है, फिर ये पॉइंट्स आपके लिए एकदम सेल्फ एक्सप्लेनेटरी हो जाएंगे और आप बड़े आराम से इनको ग्रैब कर जाओगे। ठीक है, देखो भाई, Multiplexer में एग्जैक्टली होता क्या है। Multiplexer में हमारे पास two to the power n input lines होती हैं, एन हमारे पास सिलेक्ट लाइंस होती हैं। ठीक है, two to the power n input lines हैं, एन हमारे पास सिलेक्ट लाइंस हैं, वन आउटपुट लाइन है जिसको हम वाई से रिप्रेजेंट करवा रहे हैं। और ऑप्शनल है ये, किसी मतलब आप बना भी सकते हो नहीं भी बना सकते, इट्स ऑप्शनल। क्या होता है optional? Enable pin, E, E is known as enable pin. Okay, and enable pin is active low. Generally active low होती है, आप इसको एक्टिव हाई भी बना सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी पहली बात तो इनेबल पिन बनाओ ना बनाओ इसमें कोई वो बड़ी बात नहीं है, मतलब enable pin is optional, enable pin is optional. ठीक है, तो आप बनाना चाहो तो बना सकते हो, नहीं बनाना चाहो नहीं भी बना सकते। GATE के क्वेश्चंस देखोगे तो खुद से समझ में आने लग जाएगा। किसी किसी क्वेश्चन में इनेबल पिन होती है, किसी में नहीं होती, तो इट हार्डली मैटर्स। ठीक है, तो कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि इनेबल पिन आपको बनानी बनानी है, लेकिन ये हार्ड एंड फास्ट रूल है कि टू पावर एन इनपुट होंगे, एन सिलेक्ट लाइन होंगे और वन आउटपुट लाइन होगी। ठीक है, जनरली यही सिनेरियो चलता है एक्चुअली में। Generally two power n input line होती है, एन सिलेक्ट लाइन होती है और वन आउटपुट लाइन होती है। ठीक है, ओके, तो इनेबल पिन इज ऑप्शनल, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अच्छा जी, और इनेबल पिन ऑप्शनल है और साथ साथ इनेबल पिन जो हम बना रहे हैं ये एक्टिव हाई भी बना सकते हो, एक्टिव लो भी बना सकते हो, एक्टिव हाई भी और एक्टिव लो भी। अच्छा, ये क्या चक्कर है भाई, मैं अभी आपको एक्सप्लेन करता हूँ। जनरली एक्टिव लो चलती है, ठीक है, एक्टिव लो जनरली चलती है, एक्टिव हाई नहीं चलती। इसका भी मैं आपको भी कारण दूंगा क्यों नहीं चलती। एक्टिव लो का मतलब क्या है, circuit is active when enable pin is low, इसलिए इसको हम बोलते हैं एक्टिव लो। तो एक्टिव लो इनेबल पिन का मतलब क्या है, सर्किट इज एक्टिव और you can say circuit is enabled when your enable pin is low और यू कैन से जीरो। ठीक है, तो when enable pin is zero circuit is enabled and when enable pin is one then circuit is disabled. ठीक है, तो इनेबल डिसेबल मतलब आउटपुट नजर आना चाहिए, कुछ ना कुछ आउटपुट नहीं नजर आएंगे आपको। ठीक है, हमेशा जीरो आना शुरू हो जाएगा। अगर इनेबल पिन आपने वन रख दी तो हमेशा जीरो आना शुरू हो जाएगा। अभी समझाऊंगा मैं सारा कुछ क्या होता है। अभी अभी रफली सिर्फ इतना समझ लो, ये एक डब्बा है, ठीक है, ये डब्बा है, तो इस डब्बे को अगर आपको चलाना है ना तो इनेबल पिन को आपको जीरो भरना पड़ेगा। ठीक है, जब भी इनेबल पिन को जीरो भरते हो तो ये डब्बा चलता नहीं, तो ये डब्बा चलता ही नहीं है।
ठीक है। तो मतलब इनेबल पिन को जीरो भरने पे चल रहा है ना डब्बा, मतलब जो डब्बा है ये एक्टिव कब हो रहा है, जब इनेबल पिन इज जीरो, तो इसलिए हमने इसको क्या कहा है, active low. Similarly active high का मतलब क्या होगा, जब आप इनेबल पिन को वन रखते हो तो सर्किट इनेबल है, अदरवाइज वो डिसेबल्ड है। इसलिए हम बोल रहे हैं एक्टिव हाई, मतलब जब इनेबल पिन हाई है या you can say enable pin one है तब ये सर्किट एक्टिव है, अदरवाइज वो एक्टिव नहीं है। I think grab कर पा रहे होगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है, समझ में आ रहा होगा सब लोगों को। तो एक्टिव हाई क्या कहता है, एक्टिव हाई क्या कहता है, enable pin can be इधर जीरो और one. Enable pin zero means circuit is disabled, one means circuit is enabled. Active low क्या कहता है, enable pin can be इधर जीरो और वन, मतलब जो इनपुट आप दे रहे हो, इनेबल पिन तो है हमारे पास, यहाँ पे हम इनपुट दे रहे हैं ना, इनेबल पिन में जो भी इनपुट दे रहे हैं, तो it is pin मतलब समझ पा रहे हो ना भाई, वायर आप समझ सकते हो, एक वायर की तरह समझ सकते हो। तो इस पे आप क्या इनपुट दे रहे हो, that is zero और वन, ठीक है। Enable pin is this wire, ठीक है, इस वायर पे आप क्या दे रहे हो, तो अगर आप जीरो देते हो तो हमारा सर्किट चालू होता है, तो हम उसको एक्टिव लो कहेंगे। वन देने पे एक्टिव, वन देने पे इस वायर पे वन देने पे हमारा सर्किट चलता है तो हम उसको एक्टिव हाई कहेंगे, ठीक है। जीरो और वन कुछ नहीं है, जीरो का मतलब है हमने ग्राउंड से कनेक्ट कर रखा है जीएनडी, ठीक है। तो मतलब जो इनेबल पिन है हमारी, ये देखो जैसे ये डब्बा है, ये इनेबल पिन थी, तो इस इनेबल पिन को आपने ग्राउंडेड कर दिया, ठीक है, मतलब ग्राउंड से कनेक्ट कर दिया, लॉजिक जीरो से कनेक्ट कर दिया, तो हमारा डब्बा चलने लग जाए, तब तो वो होगी एक्टिव लो, ठीक है। और नहीं तो दूसरा तरीका क्या है कि हम जो इनेबल पिन है, ठीक है, और यहाँ पे बबल बनाएंगे ना भाई, है ना, मैंने आपको बताया था एक्टिव लो जब होगी तो वहाँ पे बबल बना हुआ होगा, ये देखो भाई मैंने यहाँ पे बबल बनाया है तो ये एक्टिव लो है, ठीक है। अगर बबल नहीं बनाया तो वो एक्टिव हाई होती है। जनरली ये सारा ये you can say fix terminology है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर हमारे को वीसीसी कनेक्ट करना पड़ेगा, तो मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली मैं ये कहना चाहता हूँ, इस डब्बे को चालू करने के लिए अगर आपको करंट सप्लाई करना पड़े तब वो एक्टिव हाई है, और अगर इस डब्बे को चालू करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ अर्थ, अर्थ, अर्थिंग करनी है, you can say ground से कनेक्ट करना है, तब हम उसको क्या कह देते हैं कि ये एक्टिव लो सर्किट है। तो ऑब्वियसली बात है कि इसमें फायदा है भाई, सीधा ग्राउंड से कनेक्ट करो, काम खत्म करो, आपका डब्बा चलने लग जाए, है ना। मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपको फालतू का कोई करंट सप्लाई नहीं करना और कुछ नहीं करना, तो बेटर क्या है, एक्टिव लो बेटर है। इसलिए मैंने आपको बताया था एक्टिव लो ज्यादातर चलता है। I think आप लोग पकड़ गए होंगे मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। एक्टिव हाई ज्यादा नहीं चलता क्योंकि इसमें एक्सप्लिसिटली आपको करंट सप्लाई करना पड़ जाएगा ना भाई, डब्बे को चालू करने के लिए करंट सप्लाई करना पड़े तो, और एक जगह है कि आपको कुछ भी नहीं करना पड़ रहा, सीधा ग्राउंड से कनेक्ट करो काम खत्म, है ना, मतलब लॉजिक जीरो से कनेक्ट करो काम खत्म, तो वो बेटर ऑप्शन है ना भाई, हमारा बहुत कुछ बचेगा, उसमें खर्चा बचेगा, तो इसलिए एक्टिव लो ज्यादातर चलते हैं। और ये जो इनेबल पिन का चक्कर है ये ऑप्शनल है, लगाओ ना लगाओ इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, it is optional, okay. तो I think समझ गए होंगे आप लोग मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो enable pin is optional, it can be active high और active low and so on, वो सब मैंने आपको समझा दिया, अच्छे से आपके दिमाग में सारा कुछ बैठ गया होगा, ठीक है। और फिर भी डाउट है तो प्लीज वीडियो को रिवाइंड करके देख लो, ठीक है जी। तो इनेबल पिन का चक्कर कंप्लीट। अच्छा, अब ये, ये हम मेरे को बताना है कि ये एग्जैक्टली कर क्या रहा है। देखो भाई, अगर आपके पास एन लाइन्स हैं तो इन लाइन्स पे आपकी मर्जी है, आप जीरो या वन कुछ भी सप्लाई कर सकते हो। तो अगर एन लाइन्स हैं तो आप टू पावर एन कॉम्बिनेशंस ला सकते हो कि नहीं। जैसे सपोज कर लो मेरे पास दो लाइन्स हैं, ठीक है, ये देखो ये मैंने डब्बा बनाया, यहाँ दो लाइन्स हैं, Let us label them S one S naught, ठीक है। तो अब मैंने अभी आपको बताया था एन सिलेक्ट लाइन्स है तो टू पावर एन कॉम्बिनेशंस बना सकते हैं, ऐसे यहाँ पे दो लाइन्स है तो टू पावर टू कॉम्बिनेशंस बनेंगे। तो बहुत सिंपल बात है भाई, ये देखो एस वन एस नॉट की वैल्यू आप क्या क्या ले सकते हो, zero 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 one one zero one one, ठीक है ना। तो यही हम चार कॉम्बिनेशन बना सकते हैं ना, तो इसीलिए इसमें हम चार इनपुट लाइन रखेंगे। अब आपको रीजन भी समझ में आ रहा होगा कि two power N input line क्यों है, क्योंकि हमने एन सिलेक्ट लाइन्स ली हैं, तो एन सिलेक्ट लाइन्स लेने के कारण नाम से समझो सिलेक्ट लाइन मतलब they can select the input, ठीक है। तो ये टू पावर एन इनपुट्स में से किसी एक को सिलेक्ट कर सकते हैं, जो यहाँ पे जो भी कॉम्बिनेशन दोगे, जीरो वन का जैसा भी कॉम्बिनेशन दोगे उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ से इनपुट लाइन को सिलेक्ट कर सकते हैं, इसलिए हम इनको सिलेक्ट लाइन कह रहे हैं, ठीक है जी। तो एस वन एस नॉट हमने ले लिया, तो हमने बोला चार कॉम्बिनेशंस, तो इसलिए हमने चार इनपुट लाइन ले ली, ठीक है। तो जब ये दोनों जीरो जीरो होंगी तो आप कॉमन सेंस से समझ पा रहे होगे, इसको मैं लेबल कर लेता हूँ आई जीरो, फिर आई वन, आई टू और I three, ठीक है। तो जब ये दोनों जीरो जीरो होंगी तो हमारा आई जीरो सिलेक्ट हो जाएगा। अब आप बोलोगे कि सर सिलेक्ट करके हम करेंगे ही क्या, तो सिलेक्ट करने का मतलब ये होता है कि this will appear as an output, ठीक है। तो ये जो आउटपुट लाइन है ना, हमारे पास एक ही आउटपुट लाइन है वाई, तो इस वाई आउटपुट लाइन पे क्या नजर आएगा, इस वाई आउटपुट लाइन पे क्या नजर आएगा वो हमारी सिलेक्ट लाइन बताती है। तो select line is use to select which input line will appear on output. I think समझ में आ रहा होगा, तो ठीक है। तो जब दोनों जीरो जीरो हमने भरी तो आई जीरो हमारा वाई पे नजर, आ, मतलब आउटपुट लाइन पे नजर आना शुरू हो जाएगा। जब हमने एस वन एस नॉट को जीरो वन भरा होगा तो I one हमारा वाई पे नजर आना शुरू हो जाएगा। समझ पा रहे हो? ये देखो भाई, जब हमने जीरो जीरो भरा था तो आई जीरो हमारा वाई पे मतलब आउटपुट पे नजर आ रहा है, आउटपुट लाइन पे नजर आ रहा है, ठीक है जी। और जब आपने यहाँ पे जीरो वन भरा तो मतलब जो I one था, ये जो I one था ये हमारा आउटपुट लाइन पर नजर आ रहा है। तो मतलब ये कनेक्शन बन गया, बस ऐसे समझ लो, ठीक है, ये कनेक्शन बन गया। तो I one जो भी आपने डाला होगा इनपुट, I one में मतलब आपने चाहे जीरो भरा चाहे वन भरा, जो आपका मन करे आपने वो भरा। ये वायर्स हैं भाई, तार हैं, तो इस तार पे आपकी मर्जी है आपको करंट सप्लाई करना है या नहीं करना। करंट सप्लाई किया तो वन आया है, करंट सप्लाई नहीं किया तो जीरो आया है, तो वो आपकी मर्जी है, आपने जो भी सप्लाई किया उसके अकॉर्डिंग आपको वही चीज आपको वाई पे नजर आ जाएगी। I think समझ पा रहे होगे आप लोग, ठीक है ना। और फिर आई टू था वो, अगर आपने यहाँ पे वन जीरो भर लिया तो आई टू नजर आ जाएगा, और अगर आपने वन वन भर लिया तो I three नजर आ जाएगा वाई पे। इतनी बात समझ में आई? ठीक है जी। तो ये है जी basic you can say multiplexer की वर्किंग, ठीक है। तो इसलिए इसमें एन सिलेक्ट लाइंस हैं और two power n input lines हैं। तो जो भी आप एन की वैल्यू भरते हो, जैसे एन आपने थ्री भर लिया तो एन थ्री भरने का मतलब, चलो मैं नेक्स्ट स्लाइड पे आपको दिखाता हूँ, ठीक है। एक बार आप इसको नोट डाउन कर लो आराम से। कर लिया नोट डाउन, ठीक है। चलो नेक्स्ट स्लाइड पे मैं अब आपको दिखाता हूँ। ये देखो, अगर आपने तीन सिलेक्ट लाइंस ले ली, let us suppose you have taken three select lines, तो इससे कितने कॉम्बिनेशन तैयार हो सकते हैं? मैं ऐसे लिख लेता हूँ, S two S one S naught, zero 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 one, है ना। I think समझ पा रहे हो, टू पावर थ्री कॉम्बिनेशन बनेंगे। सो टू पावर थ्री कॉम्बिनेशन बनेंगे तो हम two power three input lines ले लेते हैं, one two three four five six seven and eight, ठीक है। So let us call this as I zero, I one, I two I three, I four, I five, I six and I seven, ठीक है, ये हमारे पास रेडी है। तो जब हमने जीरो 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 सप्लाई किया होगा तो आई जीरो जो होगा वो एज इट इज, ये वाई आउटपुट लाइन थी, output line was represented by Y, तो ये वाई पे आपको नजर आ जाएगा आई जीरो, ठीक है। ऐसे ही जब आपने यहाँ पे जीरो जीरो वन दिया तो आई वन आपको यहाँ नजर आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ही जब आपने यहाँ पे जीरो वन जीरो दिया तो आई टू नजर आ जाएगा, एंड सो ऑन, ठीक है, एंड सो ऑन। तो जब लास्ट में आप यहाँ पे अगर आपने ट्रिपल वन दिया होगा तो जो आई सेवन था वो आपको आउटपुट पे नजर आ जाएगा। अब यहाँ पे आई सेवन में एग्जैक्टली आपने दिया क्या था वो आपकी मर्जी है, जीरो या वन, ठीक है, जो भी दिया होगा वो आ जाएगा, ठीक है जी। तो इट्स जस्ट लाइक दैट, आप ऐसे समझ लो आपने एक, एक यू कैन से एक टाइगर की इमेज बना रखी है यहाँ पे, चलो ऐसे मैं लिख देता हूँ, ठीक है। आपने ये इमेजेस बना रखे हैं, जैसे ये ए, चार मॉनिटर समझ लो, ए बी सी और ये डी, चार मॉनिटर हैं ये, ठीक है। और, अ, यू कैन से हमने दो सिलेक्ट लाइन ले ली, ये मॉनिटर यहाँ पे ऐसे कनेक्टेड है। रफली समझा रहा हूँ, इसका कोई लिंक नहीं है, सिर्फ समझा रहा हूँ ताकि आप चीजों को समझ सकें। ए बी सी डी यहाँ पे आपने लिखा हुआ था, चार मॉनिटर थे हमारे पास, यहाँ पे एक डब्बा बनाया हमने और यहाँ पे सिलेक्ट लाइन में जीरो जीरो बोला तो जीरो जीरो बोला, अब यहाँ पे एक मॉनिटर है, ठीक है, चार मॉनिटर है यहाँ पे और आउटपुट में एक मॉनिटर है। तो इस मॉनिटर पे क्या शो होगा भाई, जब आपने जीरो जीरो दिया होगा तो यही ए यहाँ पे ए बना हुआ आ जाएगा। अब ये आप यहाँ पे कोई समझ सकते थे कि टाइगर की इमेज है, यहाँ पे किसी से, अ, लॉइन की इमेज है, है ना, तो जो भी इमेजेस आपने बना रखे होंगे, ठीक है। तो चार अलग-अलग इमेजेस हैं, या यू कैन से चार अलग-अलग वॉलपेपर्स हैं आपके पास, और वो आपको मोनि-, आ, आपके पास एक ही मॉनिटर है। तो आपने जब जीरो जीरो दिया होगा तो फिर ये वाला वॉलपेपर इस मॉनिटर पे शो हो जाएगा। अगर आपने जीरो वन दिया होगा तो ये वाला वॉलपेपर यहाँ पे शो हो जाएगा। अगर आपने वन जीरो दिया होगा तो ये वाला वॉलपेपर शो हो जाएगा, और अगर आपने वन वन दे दिया तो ये वॉलपेपर यहाँ पे शो हो जाएगा। आई थिंक इससे इजी मैं नहीं समझा सकता, अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा मैं यहाँ पे क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अब जो भी आपने वॉलपेपर यहाँ बनाया होगा वही एज इज यहाँ पे नजर आएगा ना, तो वही बात है। जब आई सेवन की वैल्यू यहाँ तो जीरो रही होगी या वन रही होगी, जो भी रही होगी, जैसी भी रही होगी वो मुझे नहीं पता, वो एज इज आपको वाई पे नजर आ जाएगी, ठीक है। तो अब आपको ये भी समझ में आ रहा होगा कि इसको सिलेक्टर क्यों कह रहे हैं। मैंने मल्ट-, बोला था Multiplexer या MUX, MUX तो शॉर्टकट हो गया Multiplexer का, बट, uh, जो हमने, uh, सिलेक्टर बोला था वो सिलेक्टर इसलिए बोला था क्योंकि जो सिलेक्ट लाइंस है ना, these are used to select one of the input line which will appear on output, ठीक है। तो इसलिए हम इसको सिलेक्टर भी कहते हैं। तो सिलेक्ट लाइंस का ही बेसिक काम है यहाँ पे, सिलेक्ट लाइन ही मेजर रोल प्ले कर रही है। सिलेक्ट लाइन ही क्या कर रही है, जो हमारी इनपुट्स हैं उनमें से किसी एक इनपुट को उठा करके आउटपुट पे दिखा देती है। आई थिंक समझ में आ गया होगा, जो एग्जैक्ट वर्किंग है, जो एग्जैक्ट फंडा है Multiplexer का, वो आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है जी। चलो अब मैं डेफिनेशन पे आता हूँ इसकी और आपको डेफिनेशन एक्सप्लेन करता हूँ। ओके, ये देखो भाई हमने जिससे डेफिनेशन लिखी थी, what is multiplexer? It is a combinatorial circuit. Okay, it is a combinatorial circuit which has 2 to the power n input lines, one output line, n select line and one enable pin. This enable pin is optional.
ठीक है, और आगे देखो select lines are used to select which input line will appear on on output line. ठीक है, कौन सा इनपुट लाइन आउटपुट लाइन पे अपीयर होगी वो आपकी सिलेक्ट लाइन समझा रही है। I think clear हो रहा होगा, है ना। और इनेबल पिन, ये देखो मैंने आगे भी लिखा हुआ है, enable pin is used to enable और डिसेबल द सर्किट। ठीक है, तो जब वही बात है, वो तो डिपेंड करेगा एक्टिव लो है एक्टिव हाई है, वो सारी बातें मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, बार बार रिपीट करने का फायदा नहीं है। एक्टिव लो मतलब जब जीरो होगी तो इनेबल होगा सर्किट, ठीक है। एक्टिव हाई मतलब जब हाई होगी इनेबल पिन तब हमारा सर्किट इनेबल होगा, नहीं तो नहीं होगा, एंड सो ऑन, सब बता चुका हूँ। ठीक है जी, चलो बढ़ता हूँ मैं आगे। ठीक है, हाँ जी, तो हम ठीक है जी, तो हम फाइनली ये, ये सब देख चुके हैं, मैंने आपको मीनिंग समझा दिया है। अब, अब इसकी बात उठती है डिजाइनिंग, इसकी डिजाइन कैसे बनाना है वो मैं अब आपको नेक्स्ट स्लाइड पे दिखाता हूँ। नोट डाउन करो इसको एक बारी, कर लिया, ठीक है। चलो जी, अब हम देखेंगे जी डिजाइन। ठीक है, तो सीधा क्वेश्चन मैंने लिख रखा है design four cross one mux, four cross one mux अब हमारे को बना करके दिखाना है। तो फोर क्रॉस वन मक्स में क्या क्या होगा, so let me write that first. ठीक है, तो यहाँ पे S one S naught, okay, और यहाँ पे हमारे पास होंगे जी चार इनपुट लाइन। ओके, हाँ जी, तो क्या क्या होंगे जी, I zero, I one, I two, I three. ये आपका मन है, मन करता है भाई I one, I two, I three, I four लिख लो, है ना, जो आपका मन कर रहा है आप वो लिख लो। मैंने I zero, I one, I two, I three लिखा है, ठीक है जी। और ये हो गया हमारा वाई आउटपुट। अब इनेबल पिन आपकी मर्जी है, बनाओ ना बनाओ, it hardly matters to me, तो कोई बात नहीं, इनेबल पिन के साथ ही आपको दिखा देते हैं सर्किट। तो जब इनेबल पिन हटा देंगे तो फिर भी हम मतलब कर पाएंगे। मैंने आपको बताया ना इनेबल पिन हमारी ऑप्शनल है, आप लगाओ ना लगाओ कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। तो मैं इनेबल पिन के साथ ही आपको बना करके दिखा देता हूँ। और मैंने यहाँ पे बबल दिखाया है, तो ये बेसिक और स्टैंडर्ड टर्मिनोलॉजी है जो आपको ध्यान रखनी है। गेट एग्जाम में बोला नहीं जाएगा बार बार, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे बबल बना हुआ है तो मतलब this enable pin is active low, ये आपको एक्टिव लो दिखाना चाह रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे बबल ना होता, मतलब इस तरह से होता, let me copy this, okay, let me copy this properly so that you get more clarity. हाँ भाई, ये मैंने बना दिया यहाँ पे एज इट इज। और मैं क्या कहता हूँ कि ये अगर बबल ना होता, ठीक है, एज इट इज आपने कनेक्शन दिखा रखा होता, तब हम क्या बोलते हैं इसको, एक्टिव हाई, ठीक है, this enable pin is active high. और तीसरा तरीका क्या है कि आप इनेबल पिन दिखाओ ही मत, मेरे को उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। Let me copy that again, okay. तो तीनों की डिजाइन हम कर सकते हैं, इसमें कोई भी किसी को भी एक परसेंट की भी परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ओके, सो मैं ये इनेबल पिन का चक्कर ही हटा देता हूँ, दैट इज ऑल्सो अलाउड, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, मतलब फिक्स नहीं थी इनेबल पिन, मैंने आपको बोला था इनेबल पिन बनाओ ना बनाओ कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो मैं इसका डायग्राम दिखा देता हूँ, ठीक है, इसको और इसको फिर आप फटाफट से कर ही जाओगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है जी। तो याद करो डिजाइनिंग ऑफ कॉम्बिनेटोरियल सर्किट जब मैंने स्टार्ट किया था आपके साथ, तो मैंने आपको क्या बताया था भाई, चार स्टेप होते हैं। तो स्टेप नंबर वन याद करवाओ, स्टेप नंबर वन क्या होता था, decide input and output lines, ठीक है।
तो स्टेप वन क्या था? इनपुट आउटपुट लाइन डिसाइड करवाओ, इनपुट एंड आउटपुट लाइंस, वो तो आपके पास ऑलरेडी डिसाइडेड है, जो हमने Multiplexer बनाया उसमें तो ऑलरेडी डिसाइडेड है ना भाई, चार इनपुट लाइन है और एक आउटपुट लाइन है। तो ये जो हम बना रहे हैं दैट, इसलिए हम इसको कह रहे हैं four cross one mux. Four cross one क्यों कह रहे हैं? क्योंकि चार इनपुट और एक आउटपुट। ठीक है, I think आप लोग समझ पा रहे होगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, तो इनपुट आउटपुट लाइन डिसाइड तो हो ही चुका है। स्टेप नंबर टू क्या होता था भाई? ट्रुथ टेबल बनाओ। अब ट्रुथ टेबल शायद थोड़ी सी आपको ट्रिकी लग सकती है, तो वो भी मैं आपको समझाता हूँ ट्रुथ टेबल हम कैसे बनाते हैं इसकी। देखो भाई, ट्रुथ टेबल में अगर आपको याद आ रहा हो, हम एक तरफ इनपुट्स रखते थे और दूसरी तरफ आउटपुट्स रखते थे, मतलब क्या क्या इनपुट आपने दिए और क्या क्या आउटपुट आपने रिसीव किए, तो ऑल पॉसिबल कॉम्बिनेशन हम लिखते थे, उसी को हम लोग ट्रुथ टेबल बोलते थे। तो अब इनपुट साइड में क्या लिखूंगा, आपको लगेगा कि ये जो हमने ये इनपुट डाले हैं वो लिख दो, नहीं, ठीक है, इनको नहीं लिखना। क्यों? क्योंकि एक्चुअली में जो आप इनपुट दे रहे हो ये तो सब ऑलरेडी आपने दे रखे हैं ना भाई, किसी पे जीरो किसी पे वन, ये तो आपने डिसाइड कर रखा होगा, जीरो वन देना है, I one पे जीरो देना है या वन देना है, एंड सो वो सब आपने डिसाइड किया हुआ है। लेकिन यहाँ से आप एक्चुअल दे रहे हो ना एस वन एस नॉट की वैल्यू, क्योंकि जब आप बोलोगे एस वन एस नॉट दोनों जीरो हैं तो आई जीरो बाहर आएगा, जब एस, एस वन जीरो है एस नॉट वन है तब आपके पास I one बाहर आएगा, एंड सो ऑन। ठीक है, तो इस तरह हिसाब से चल रहा है ना। तो इनपुट में हम सिलेक्ट लाइंस को देंगे, ठीक है, ध्यान रखना ये ये गलतियां होती हैं स्टूडेंट से, इसलिए मैंने थोड़ा ढंग से आपको समझाया है। तो हम क्या करेंगे जी, एस वन और एस नॉट ऐसे लिखेंगे, ठीक है जी। तो यहाँ सारे कॉम्बिनेशन लिख लेंगे zero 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 one one zero one one, और आउटपुट क्या था जी, वाई था। और साथ साथ क्योंकि मैं अभी आपको इसके लिए बनवा रहा हूँ, this this is this Multiplexer जिसके लिए हम काम कर रहे हैं, तो इसमें इनेबल पिन भी है, तो इनेबल पिन भी तो इनपुट है ना भाई, आप इनेबल पिन जीरो या वन जीरो देना चाहो वो दे सकते हो। तो ठीक है जी, मैं यहाँ पे इनेबल पिन भी लिख लेता हूँ, ठीक है। तो ये तीन इनपुट हो गए और यहाँ पे ये आउटपुट हो गया वाई, ठीक है जी। तो जब दोनों, अब एक बात ये भी ध्यान रखना, एक्टिव लो सर्किट था ना भाई, तो enable pin should be zero, ठीक है, तभी हमारा सर्किट एक्टिव होगा, नहीं तो नहीं होगा। अच्छा, आउटपुट क्या आएगा भाई, आउटपुट में आप बोलोगे जब दोनों जीरो जीरो थे तो आपके पास आउटपुट में आई जीरो आता है, Y is your I zero, और आई जीरो वो आपको देखना पड़ेगा जीरो था या वन था जो भी था, जैसे मैंने आपको याद करो प्रीवियस स्लाइड पे समझाया ना भाई, अगर आपने आपके पास वॉलपेपर है, ए लिखा हुआ है इसमें एंड ऑन, तो वही आपको मॉनिटर पे शो करना है। तो यहाँ पे जो लिखा था आपने, जो भी यहाँ पे था, बस सिलेक्ट लाइन ने तो उसको बस पकड़ा है और इसके साथ कनेक्ट करा है बस। तो select line is a medium, ऐसे समझो रफली, जो कि इनपुट को आउटपुट के साथ बस एक कनेक्ट कर देता है और कुछ नहीं कर रहा, रफली आप ऐसे समझ सकते हो, ठीक है। हाँ जी, तो वही काम है भाई, है ना। तो हम क्या कहेंगे, इसलिए हमने बोला कि आई जीरो आप लिखोगे यहाँ पे, ठीक है। तो जो भी आई जीरो पे रहा होगा, जीरो या वन, वो मेरे को नहीं पता, वो हमारे पास आ जाएगा। अच्छा, सिमिलरली जब आप जीरो वन दोगे तो I one आएगा, वन जीरो दोगे तो आई टू आएगा, और वन वन दोगे तो I three आएगा। I think समझ पा रहे होगे आप लोग, ठीक है ना। हाँ जी, तो ये हो गया काम। अच्छा, अब एक बात ये समझो, जब हमारा इनेबल पिन वन हो जाएगा ना, फिर मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। सिलेक्ट लाइंस पे आप जो मर्जी दो, that means I really don't care about it, हमारा आउटपुट जो होगा वो बिग जीरो आएगा, आप चाहे कुछ मर्जी कर लेना, That is the basic meaning of enable pin. तो इनेबल पिन जब आपने आ, मतलब वन रखी है, एक्टिव लो हमारी चल रही थी, अगर आपने इनेबल पिन को वन कर दिया मतलब आपको डब्बा इनेबल करना ही नहीं है, मतलब डब्बा वो काम नहीं करे, हम ये चाहते हैं कि डब्बा चले ही ना, तो इसको नहीं चलाना। तो इसका मतलब क्या होगा, जब जैसे ही आप वन दोगे इसको तो ये डोंट केयर हो जाएंगे, सिलेक्ट लाइन से हमारा कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा। आप चाहे select line zero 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 one one zero one one कुछ मर्जी कॉम्बिनेशन ले लो, मेरे को इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, आउटपुट जो होगा वो हमारा जीरो चलेगा। I think समझ पा रहे होगे आप लोग, ठीक है ना। तो इनेबल पिन देखो भाई, जब चार बार जीरो लिखा था तो आपने यहाँ पे zero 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 one one zero one one लिख लिया। जब आपने इनेबल पिन को वन किया है ना, तो ये जो दो डोंट केयर आपने लगाए हैं, दो कांटे लगाए हैं, डोंट केयर मतलब I really don't care about them, मतलब आप इनकी वैल्यू जीरो वन कुछ भी भर सकते हो। तो मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ वन के साथ zero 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 one one zero one one, तो ये ये चार बार वन ऐसे। देखो टोटल इतनी बात करो, ट्रुथ टेबल में सारे कॉम्बिनेशन कंसिडर करने होते थे ना, तो यहाँ पे आपने ये तीन इनपुट लिए हैं और एक ही आउटपुट लिया है। तो जो तीन इनपुट लिए हैं तो तीन इनपुट मतलब हर हर बार हर बार ये जो है इनेबल पिन जीरो वन हो सकती है, एस वन जीरो वन हो सकता है, एस नॉट जीरो वन हो सकता है। तो two into two into two that is two power three मतलब एट, टोटल एट कॉम्बिनेशन बनेंगे। समझ पा रहे हो ना भाई, तीन इनपुट हैं, टोटल आठ कॉम्बिनेशन बनेंगे। तो आपने तो पांच ही दिखाए हैं, बाकी कहाँ गए? चार तो सीधे सीधे नजर आ रहे हैं आपको, ठीक है, चार तो सीधे सीधे ही नजर आ रहे हैं आपको। लेकिन इसके साथ जब आप इनेबल पिन को वन भरोगे तो भी तो चार कॉम्बिनेशन आने थे, तो चार कॉम्बिनेशन आपने सिर्फ एक ही एंट्री के साथ दिखा दिया। वो ये तो ये जो एंट्री है ये एक्चुअली में आठ, सॉरी ये एंट्री एक्चुअली में चार एंट्रीज को समझा रही है, ठीक है। और वो चार एंट्रीज कैसे होंगी, जब ये देखो इनेबल पिन हमारी वन था तो यहाँ पे S one S naught zero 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 one one zero one one, आप कुछ मर्जी भर लो यहाँ पे, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, जो आउटपुट वाई होगा वो जीरो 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 ही आएगा, ठीक है। तो ये ये जो टोटल चार एंट्रीज थी उसको मिला करके मैंने एक ही एंट्री बना दी। क्यों? क्योंकि आपको पता है भाई इनेबल पिन जब हमारी वन है, आउटपुट हमारा हमेशा जीरो ही चल रहा है, तो सिलेक्ट लाइन से हमारा कोई मतलब ही नहीं है, चाहे कैसी मर्जी सिलेक्ट लाइन हो। इसलिए मैंने यहाँ पे दो क्रॉस लगा दिया, मतलब डोंट केयर बना दिया। आई थिंक आप लोग समझ पा रहे होगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। टोटल आठ कॉम्बिनेशन दिखाने चाहिए थे। आप बोल सकते थे कि सर आठ एंट्रीज होनी चाहिए थी ट्रुथ टेबल में, आपने तो सिर्फ पांच एंट्री दिखाई है, बाकी तीन कहाँ गई? तो वो आपको समझ में आ गया होगा वो कहाँ गई है, ठीक है। वो गई कहीं नहीं है, वो यहीं पे ही है। तो ये अकेली एंट्री टोटल चार एंट्रीज को समझा रही है, और वो कौन सी चार एंट्रीज हैं ये मैंने, है ना, ये मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया, ये चार एंट्रीज थी। आई थिंक आप लोग पकड़ गए होगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। इतना डिटेल में कहीं, कहीं नहीं मिलेगा आपको, ठीक है, कहीं पढ़ के देख लेना, कहीं नहीं इतना डिटेल में समझा पाएगा। आई थिंक समझ पा रहे होगे आप लोग, ठीक है जी। तो ट्रुथ टेबल वाली बात खत्म हुई। अच्छा जी, अब एक बार जरा ये समझो, फिर स्टेप नंबर थ्री में क्या होता था, हम तो के में बनाते थे, लेकिन ट्रुथ टेबल बनाने के साथ साथ स्टेप नंबर टू में मैं आपको बताता था कि आउटपुट को इन टर्म्स ऑफ इनपुट दिखाना होता था, ठीक है, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो वो कैसे दिखाएं, अब उसको समझाने के लिए मैं पहले थोड़ा सा आपका बेसिक कंसेप्ट क्लियर करता हूं, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। एक बार नेक्स्ट स्लाइड पे आता हूं, ठीक है। ये देखो भाई, जैसे आपने बोला ए बी और एक फंक्शन आपने बनाया ए बी, ठीक है, zero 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 one one zero one one, truth table मैं सीधी बना रहा हूँ, ठीक है, या आप आउटपुट वाई भी समझ सकते हो, या चलो ठीक है फंक्शन ही समझ लो, ठीक है। आपने बोला यहाँ पे जीरो वन वन जीरो ये है।
ये फंक्शन आप वाई समझ लो, ठीक है, function is represented by Y, F A B is represented by Y, तो जीरो वन वन जीरो आपने ऐसे भरा हुआ है। तो अब इसको आप कैसे लिखोगे, देखो y will be equal to, ये जो y function है that will be equal to, आप ऐसे बोलोगे, देखो भाई ये जब दोनों जीरो हैं तो आउटपुट जीरो आया ना भाई, फंक्शन मतलब ऑफ है विद रिस्पेक्ट टू इट, तो आप इसको ऐसे बोलो तो कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए आपको, A bar B bar dot zero वो अपने आप ही कट जाएगा, प्लस में ए बार बी डॉट वन क्योंकि ये वन साथ रह जाएगा, प्लस में A B bar dot one plus में ए बी डॉट जीरो। ये बात समझ पा रहे हो कि नहीं? तो आउटपुट वाई आप ऐसे भी लिख सकते थे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। आउटपुट वाई बोल दो या फंक्शन बोल दो, जो आपको बोलना है वो बोल लो, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। जनरली आप ऐसे लिखते थे ना भाई, एफ ए बी को आप सिंपल क्या लिख के भागते थे, F A comma B that is your Y only, आप इसको लिखते थे ए बार बी प्लस में ए बी बार, आप यही लिखा करते थे कि नहीं? आउटपुट वाई आप ऐसे लिखते थे ना सीधा सीधा। और मैं आपको ऐसे क्यों लिखवाता था, मैं आपको सीधा कहता था भाई एसओपी में लिखना है ना तो जहां जहां वन है वो उठा उठा के लिख लो, और पीओएस में लिखते तो जहां जहां जीरो है वो उठा उठा के लिख लो, ठीक है, और उल्टा कर करके हम काम किया करते थे। तो सब आपको याद है, खैर मैं बार बार बोल के टाइम पास नहीं करूंगा। मेन बात क्या, हम इस टाइप से लिखा करते थे। अच्छा जी, तो अगर इस ये ये इस बात का डायरेक्टली इनडायरेक्टली प्रूफ आ गया अब आपके पास कि हम ऐसा ही क्यों लिखते हैं, क्योंकि आउटपुट को आपको ऐसे लिखना चाहिए था, A bar B bar dot zero, A bar B bar dot zero, A bar B dot one, A B bar dot one और ए बी डॉट जीरो, ऐसे लिखना चाहिए था। अब जो जीरो जीरो ये तो उड़ जाएंगे, ये उड़ जाएंगी, और डॉट वन आपको पता है ए डॉट वन क्या होता है भाई, ए ही होता है, तो ठीक है ना। यहाँ पे ए बार बी था तो ए बार बी डॉट वन क्या हो जाएगा भाई, ए बार बी, और यहाँ से क्या हो जाएगा ए बी बार। इस चीज को समझने में किसी को कोई तकलीफ तो नहीं है, I think पकड़ गए होगे आप लोग। बस अब इसी चीज का मैं अब यहाँ पे यूज करूंगा। अब देखो नोट डाउन कर लो एक बार, इसको कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इसी चीज का यूज करने वाला हूँ, हाँ जी यहाँ पे, ठीक है। तो मैं क्या बोलूंगा, now output Y, what will be your output Y. तो वाई को आप क्या लिखोगे, ये देखो भाई यहां से देखते चले जाओ, E bar, E should be zero, S one S one should be zero, S naught should be zero, and in that scenario output is I zero. तो इसलिए मैंने साथ में लिखा E bar S one bar S naught bar I zero. इतनी बात पकड़ में आई? या फिर और क्या होगा, आ, और गेट वाली बात आ रही है ना यहाँ पे, इसलिए है ना, और के सेंस आ रही है, इसलिए हमने ऐसे बोल दिया। आगे क्या लिखोगे, E bar S one bar S naught I one और E bar S one S naught bar I two और E bar S one S naught I three, ठीक है। तो ये आपने फाइनल आउटपुट लिख करके दिखाया है। बोलो भाई इसमें किसी को कोई डाउट हो तो किसी तरीके का बताओ, आराम से देखो और मुझे आराम से देख करके बताओ इसमें किसी को कोई डाउट है कि नहीं है।
आई थिंक हो गया होगा क्लियर सब लोगों को, ठीक है। तो ठीक है जी, तो हमने इसी स्टाइल से लिख दिया है ना, मैंने साथ साथ I zero I one I two I three लगा दिए। क्यों लगा दिए, एक बार ये, ये देखो, ये भी समझो मैंने क्यों लगाए हैं। यहाँ पे मेरे को इस फंक्शन में क्या खास बात थी कि जीरो और वन मेरे पास पहले से गिवन था, इसलिए मैंने सीधा बोल दिया था कि dot zero dot one dot one dot zero था, तो जो, जो जीरो थे डॉट जीरो हो रहे थे, मतलब एंड हो रहा था जीरो के साथ, तो आपने उनको पहले कांटे लगा दिए और फाइनली जो डॉट वन था वो तो मतलब आपको पता है ए डॉट वन ए ही होता है, तो इसलिए हमने सीधा ए बार बी प्लस में ए बी बार लिख दिया करते थे, ठीक है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम थी, मतलब यहाँ पे अच्छी बात क्या थी, ये जीरो वन वन जीरो ये सब आपको प्रॉपरली गिवन था, लेकिन अब ये चीज गिवन ही नहीं है भाई। आपको तो यहाँ पे I zero I one I two I three दिया हुआ है, अब पता नहीं ना मेरे को कौन सा वन होगा कौन सा जीरो होगा, तो उसके हिसाब से मेरे को देखना पड़ेगा, समझ पा रहे हो। जो आउटपुट वाई होगा मेरे को नहीं पता आई जीरो आपने क्या दिया होगा, आई वन क्या दिया होगा, वन या जीरो जो भी आप मन करे आपको दे सकते थे। तो इसलिए फिर मैंने सेफ साइड के लिए यहीं पे सीधा चिपका दिया इनको, I zero I one I two I three यहीं पे साथ साथ हमने चिपका दिया। जो भी जैसा होगा जीरो या वन होगा उसके हिसाब से हमारा आउटपुट वाई आना शुरू हो जाएगा। आई थिंक आप लोग समझ पा रहे होगे मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ। और यहीं पे ही बेशक से मैं आपको देखो समझा भी देता हूँ। जैसे सपोज करो, ठीक है, जैसे सपोज करो मैंने ई की वैल्यू ले ली जीरो, ठीक है, एस वन की वैल्यू ले ली वन, एस नॉट की वैल्यू ले ली मैंने जीरो। तो अब आप जरा मुझे बताओ, ठीक है, इस एक्सप्रेशन के हिसाब से जरा मुझे बताओ वाई क्या आएगा, ठीक है। हाँ जी, तो अब देखो भाई ई की वैल्यू जीरो है, एस वन की वैल्यू वन है और एस नॉट की वैल्यू जीरो है, तो मतलब ये चीज पकड़ में आ रही होगी आपको। चेक करो आराम से, देखो भाई ई की वैल्यू जीरो, एस वन की वैल्यू वन है, जैसे ही एस वन की वैल्यू वन भरोगे तो एस वन बार जीरो हो जाएगा, तो ये पूरी टर्म तो उड़ गई, ठीक है। और यहाँ पे देखो भाई ये वाली टर्म क्यों पूरी उड़ेगी, ये देखो भाई एस वन की वैल्यू वन है, एस वन की वैल्यू वन है और एस नॉट की वैल्यू साथ साथ जीरो भी है, तो आप जैसे मर्जी देख लो, एस नॉट की वैल्यू जीरो भर लो या एस वन की वैल्यू वन भर लो, वन एस वन की वैल्यू वन भरोगे तो वन का बार जीरो हो जाएगा, तो एक जीरो हो गया, ये एंड है पूरा, ये पूरा एंड में चल रहा है, एक भी जीरो होगा तो काम खत्म, ये, ये, ये सब जीरो हो गया, ठीक है। या फिर आप देख सकते थे एस नॉट जीरो है, चुप चुपचाप से ऐसे बोलो ना, एस, एस नॉट हमारा जीरो है, एस नॉट हमारा जीरो, तो एक इनपुट जीरो हो गया, पूरा एंड में चल रहा था सारा कुछ, तो काटा लग गया, समझ पा रहे हो ना भाई, ये पूरा एंड में चल रहा है। अच्छा जी, इसमें देखो भाई ई बार, ठीक है भाई, ई हमारा जीरो था तो ई बार हमारा वन हो गया, इसमें कोई टेंशन नहीं है। एस वन हमारा वन था, ठीक है जी, एस वन हमारा वन था, एस नॉट हमारा जीरो था तो एस नॉट बार हमारा वन हो गया ना भाई। तो अब एंड में तीन इनपुट वन जा रहे हैं, तो अब जो भी आई टू होगा उसके हिसाब से डिसाइड हो जाएगा भाई। तो यहाँ पे आई टू आ गया और ये हमारा वैसे कैंसिल होगा क्योंकि क्योंकि एस नॉट हमारा जीरो था, एस नॉट हमारा जीरो था, तो ये तो पूरा पूरा उड़ गया, तो ये भी उड़ गया, ठीक है। हाँ जी, तो फाइनली हमारे पास y will be your I two, यही आपको चाहिए था, y should be your I two. अब एग्जैक्टली मुझे नहीं पता ना आई टू पे आपने क्या दिया होगा, अगर आपने आई टू पे जीरो दिया होगा तो हमारा जो आउटपुट वाई होगा वो जीरो हो जाएगा, और अगर आपने आई टू पे वन दिया होगा तो फाइनली जो हमारा आउटपुट वाई होगा वो वन हो जाएगा। It's as simple as that. मेरे ख्याल पकड़ गए आप लोग मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ। ये तो मैंने एक्सप्रेशन से दिखा दिया, अब सर्किट बनाऊंगा तो और अच्छे से समझ में आएगा आपको, आपको कोई टेंशन वाली बात नहीं है। एक बार इस सब चीजों को नोट डाउन कर लो आप, ठीक है। या मैं इसको क्या करता हूँ थोड़ा और छोटा कर देता हूँ, इधर रख लेते हैं हम लोग, ठीक है। और यहाँ साथ साथ में सर्किट बना दूंगा, इसको नोट डाउन कर लो एक बारी, ठीक है। पूरा आई थिंक एक स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा। और यहाँ पे मैं आपको अब सर्किट बना करके दिखा देता हूँ बड़े आराम से, ठीक है। हाँ जी, क्या क्या है भाई, ई है।
ई है, ठीक है, यहाँ पे हम नॉट चलाएँगे उसका, उसके बाद एस वन है, ओके, और फिर एस नॉट है, ठीक है जी। अच्छा जी, अब देखो भाई E bar S one bar S naught bar और आई नॉट, ठीक है जी। तो ई बार को पकड़ा हमने, ई बार को पकड़ा, एस वन बार को पकड़ा, एस नॉट बार को पकड़ा, और साथ में क्या पकड़ा है हमने, आई जीरो को। तो जो भी हमारा इनपुट आई जीरो रहा होगा से हम यहाँ पे ले लेते हैं आई जीरो एक इनपुट, ठीक है। इन सबको एंड में डाल करके मैंने ऐसे रख लिया। अच्छा जी, फिर आगे हमने क्या किया है भाई, E bar S one bar S naught, E bar, और सॉरी ई बार पकड़ना है ना, लो जी, E bar S one bar S naught, और साथ साथ हम पकड़ लेते हैं I one, ये एंड में डाल करके मैंने रख लिया, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आएगा जी ई बार, हाँ जी ई बार, फिर, अ, फिर क्या है जी एस वन, और फिर एस नॉट बार, और फिर आई टू, ठीक है जी। और फिर लास्ट में आएगा जब ई बार हम ले लेंगे, ठीक है, थोड़ा सा इसको लंबा कर लेते हैं, हाँ जी। तो अब लास्ट में ई बार पकड़ लिया हमने, और फिर उसके बाद एस वन पकड़ा, एस नॉट पकड़ा और I three को पकड़ा, एंड में डाल के रखा, और फाइनली एक बड़ा और बनाया, ठीक है जी। फाइनली एक बड़ा और बनाया, और ये हो गया हमारा आउटपुट वाई। तो ये अभी जो आपको ब्लैक बॉक्स, ये जो डब्बा नजर आता था, इस डब्बे को मैंने अब ओपन अप करके पूरा आपको समझा दिया कि ऐसा है। अब चेक करना है तो मैं आपको चेक कराता हूँ, अब आराम से आप और अच्छे से चेकिंग कर पाओगे। आप जैसे आप वैल्यूज ले लो कुछ भी, ठीक है, आपने ले लिया ई की वैल्यू ले ली से जीरो, एस वन की वैल्यू ले ली वन, एस नॉट की वैल्यू ले ली वन, तो देखते हैं जरा क्या होगा। तो देखो भाई ई की वैल्यू जीरो थी तो ई बार हमारा वन ही चल रहा होगा, ठीक है जी। यहाँ से ई बार आया, ये वन आया। अच्छा जी, इधर से एस वन बार आया है, एस वन हमारा वन था तो एस वन बार आया, तो फिर यहाँ से क्या आया जीरो, बस उसके आगे आपको देखने की जरूरत नहीं है। अब आई नॉट को मारो गोली, बाकी जो एस नॉट था उसको भी मारो गोली, मेरे को कोई मतलब नहीं है। एंड में अगर एक इनपुट जीरो हो गया तो हमारा आंसर जीरो आना ही आना, दैट इज फॉर श्योर, ठीक है। इसको छेड़ने की आपको जरूरत नहीं है। अब ये आई जीरो था अभी, प्लीज इसको, ठीक है, इसको जीरो मत मान के बैठ जाना।
मेरी राइटिंग थोड़ी ऐसी ही है, ये आई ज़ीरो था, ये इनपुट जो आपने दिया था ये आई ज़ीरो था। तब आई ज़ीरो चाहे ज़ीरो हो चाहे वन हो, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, एक इनपुट एंड गेट में ज़ीरो चला गया, बस इतनी इस बात करो, ठीक है, एक इनपुट ज़ीरो चला गया तो फाइनली आपको ज़ीरो मिलना ही मिलना है। आगे बढ़ो भाई। हाँ जी, तो ई बार था, ठीक है, वन था, हमारे को दिक्कत नहीं थी। एस वन और एस नॉट दोनों वन थे हमारे पास। अब देखो यहाँ से एस नौ एस वन बाहर आया है, एस वन बाहर आया तो ये ज़ीरो आया है, बस ये ज़ीरो आया है तो बाकी सब चीजों को मारो गोली, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, यहाँ से ज़ीरो ही आएगा। अच्छा जी, और यहाँ से आप देखो भाई इसमें क्या चक्कर हुआ है, इसमें एस नॉट बाहर आया है, ठीक है, इसमें एस नॉट बाहर आया है और आपको पता है एस वन एस नॉट दोनों वन थे तो यहाँ पे ज़ीरो आया होगा, ठीक है। अब आपको पता है अगर एक भी इनपुट ज़ीरो आ गया, let me use another colour ताकि आपको ढंग से दिखाई दे चीजें, ठीक है। तो ये ये देखो भाई यहाँ पे ज़ीरो आ चुका है। अगर एक इनपुट एंड गेट में आपको पता है ज़ीरो आएगा तो सारा ज़ीरो होना ही होना, बाकी से मेरा मतलब ही नहीं है, तो यहाँ पे भी ज़ीरो ही आएगा। अच्छा जी, लास्ट वाला जो था ये अच्छा है, देखो भाई ई ई हमारा ज़ीरो था तो ठीक है जी, ई बार आपका वन आया, ये आपको पता है। अच्छा जी, लेट मी राइट अबव, ठीक है, ये आपके पास वन आ गया। उसके बाद फिर एस वन आपको पता है वन था ही था, एस नॉट आपको पता है वन था ही था। तो अब ये तो सारा कुछ I three पे डिपेंड करेगा ना भाई, अगर I three zero होगा तो बाहर जीरो आएगा, I three one होगा तो बाहर वन आएगा। तो मेन बात क्या है, मैं बाहर चुपचाप से लिख दूं I three आएगा, ठीक है जी, बस। अब और गेट में आपने डाला है, अब तीन इनपुट जीरो है तो मेरे को तीन इनपुट जीरो और एक इनपुट I three है, तो फाइनली और गेट से बाहर क्या आएगा भाई, I three, आपको पता है। ये चीज पता है कि नहीं पता भाई, ए और ए और वन क्या होता है भाई, यही होता है। ये सब मैंने आपको पहले ऑलरेडी बता रखा है डिजिटल में, तो बेसिक बेसिक बातें आपको पता है। तो फाइनली आपके पास जो वाई आउटपुट में आया वो क्या है, I three आया, और यही आपको चाहिए था। जब एस वन एस नॉट दोनों वन होते हैं तो आउटपुट में तो I three ही आता था, दोनों वन है ना भाई, I think समझ पा रहे होगे आप लोग। और ये कारण भी अब आपको समझ में आ रहा होगा मैं जीरो से गिनती क्यों शुरू करवाता हूँ, ये देखो, ताकि आप चीजों को ढंग से समझ सकें। यहाँ पे आ, मैंने जीरो से गिनती क्यों शुरू करवाई थी, जब एस वन एस नॉट दोनों वन होंगे तो उसका डेसिमल क्या होता है, डबल वन का डेसिमल क्या होता है थ्री, तो इसलिए आपके पास I three बाहर आना चाहिए। जब एस वन एस नॉट दोनों के दोनों जीरो होंगे तो डेसिमल क्या है भाई, जीरो है, तो इसलिए आई जीरो आएगा। जब जीरो वन होगा तो डेसिमल क्या है, जीरो वन का वन है, तो इसलिए वन आएगा। जब वन जीरो होगा तो डेसिमल क्या है भाई, ये टू है, ये तो बाइनरी है वन जीरो, इसका डेसिमल क्या है टू है, तो आई टू बाहर आना चाहिए एंड सो ऑन। तो इसलिए मैंने I zero I one I two I three लिखवाया था, ठीक है, ताकि कोई कंफ्यूजन ना आए, किसी तरह की कोई परेशानी किसी को ना फेस करनी पड़े। आई थिंक आप लोग पकड़ गए होंगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ये हमने सर्किट भी बहुत ब्यूटीफुल बनाया है, है ना, और आप अच्छे से चीजों को पकड़ भी गए होंगे, ठीक है। हाँ, अब एक बार जरा ये भी समझ लो, यहीं पे लगे हाथ में समझा देता हूँ आपको। अगर आपने ई की वैल्यू वन ले ली, अगर आपने ई की वैल्यू वन ले ली तो क्या होगा भाई, देखो हर एक एंड गेट में ई बार घुसा है, ठीक है। तो अगर आपने ई की वैल्यू वन ले ली तो ये भी जीरो हो गया, उस, उसके बाद फिर यहाँ से भी ई बार आया था तो फिर ये भी ज़ीरो हो गया, और यहाँ पे भी ई बार आया था तो ये भी ज़ीरो हो गया, और यहाँ पे भी ई बार आया था तो ये भी ज़ीरो हो गया, सारा ही ज़ीरो हो गया। अब एक इनपुट भी अगर एंड गेट में ज़ीरो हो गया तो आउटपुट आपको पता सारा ज़ीरो ही आएगा। तो यहाँ से हर जगह से सारी जगह से ज़ीरो बाहर आएगा, और फाइनली जो और गेट से आप आउटपुट वाई बाहर देखोगे तो वाई भी ज़ीरो ही आएगा। इसलिए मैंने बोला था एस वन एस नॉट से हमारा कोई मतलब ही नहीं रह गया अब, क्योंकि एंड गेट है भाई, एंड गेट में चार इनपुट आ रहे हैं, आपने एक भी इनपुट ज़ीरो फिक्स कर दिया तो बाकियों से मेरा कोई मतलब ही नहीं है ना, आप जो मर्जी देते रहो आपको पता आउटपुट ज़ीरो ही बाहर आएगा, इसलिए हर जगह से ज़ीरो ही आ रहा था। इसलिए फिर मैंने आपको ये ढंग से बात समझाई थी जब मैं ट्रुथ टेबल बना रहा था कि जब इनेबल पिन हमारी वन हो जाएगी तो इमीडिएटली हम क्या कहेंगे, S no S one S naught से हमारा कोई भी मतलब नहीं रह गया, हमारा आउटपुट ज़ीरो ही रहेगा। ठीक है, इसलिए मैंने डोंट केयर बोल दिया था। और आपको लग रहा था कि ट्रुथ टेबल में पाँच एंट्री सर आपने करके दिखाई, टोटल आठ होनी चाहिए थी, तो उसका भी मैंने आपको रीजन दिया कि जो आपने दो बारी कांटे लगाए हैं यहाँ पे डोंट केयर दो डोंट केयर बनाई है, एक्चुअली में वो चार एंट्रीज को समझा रही है। पकड़ के हो गया आई थिंक आप लोग मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है जी, तो प्लीज थोड़ा सा कोशिश करो समझने की, है ना, आप खुद से भर के देखो ई की वैल्यू जैसे आप वन करोगे, it's all about common sense. तो आपने हर जगह ई बार डाला है, हर हर जगह एंड गेट में ई बार को घुसाया था, तो हर जगह ज़ीरो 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 एक इनपुट फिक्स हो गया एंड गेट में। और अगर हर जगह एंड एंड में एक एक इनपुट ज़ीरो फिक्स हो गया हर एक एंड गेट में, टोटल चार एंड गेट हैं, चारों एंड गेट में एक एक इनपुट वन, एक एक इनपुट ज़ीरो फिक्स हो चुका है, तो बस फिर बाकी इनपुट का तो मेरे को कोई मतलब ही नहीं है, आपके पास ज़ीरो आना ही आना है। ठीक है, तो फाइनली हर जगह ज़ीरो बाहर आया, तो और गेट में आपने चार इनपुट लिए थे, चारों के चारों ज़ीरो हो गए हैं, तो फाइनली ज़ीरो आना ही आना है, है ना। ठीक है, आई थिंक पकड़ गए होगे आप लोग। तो बहुत बेसिक कहानी है, अच्छे से मैंने समझा दिया है। अच्छा जी, अब कॉमन सेंस की बात है, अगर आप इनेबल पिन को, ये देखो भाई अगला सर्किट की इंप्लीमेंटेशन क्या थी, इनेबल पिन आपको एक्टिव हाई रखनी है। अगर आपको इनेबल पिन एक्टिव हाई रखनी है तो मैंने हर बारी एंड गेट में यहाँ से ई बार घुसाया था, तो आप ई घुसाना शुरू कर दो, उसमें क्या टेंशन है भाई, है कि नहीं। सो, कोई बात नहीं, एक मिनट लगेगा, रिकॉर्डेड सेशन है, मैं समझता हूँ इस चीज को, मैं कॉपी कर लेता हूँ इस चीज को, ठीक है, दो सेकंड का काम है, दो सेकंड का सिर्फ। ओके, हाँ जी, तो मैं इसको, हम्म, हाँ जी, तो मैं इसको कॉपी करता हूँ, नेक्स्ट स्लाइड पे करता हूँ पेस्ट। ठीक है, हाँ जी, तो ये है ना हमारे पास। तो अगर आपको इनेबल पिन वन रख के अपना काम करवाना था तो कुछ भी नहीं है भाई, ठीक है, आप यहाँ से ये हटा दो सारा, उप्स, तो सारा ही हट गया। <laughs> तो क्या करते हैं, ये ये चीज हटाते हैं, ठीक है, और, और ठीक है ना, यहाँ ऐसे रखो इसको, ये हटाओ यहाँ से, और इसको आप बोल दो ई सो सिंपल यही इनेबल पिन होगी मेरे, अब हर जगह ई घुस रही है, ठीक है? तो जैसे ही ई की वैल्यू आप ज़ीरो पुट करोगे तो सारा कुछ कैंसिल आउट हो जाएगा, सारी दिक्कत हो जाएगी, ठीक है? तो जो आउटपुट वाई है तो वो वो मतलब कब आएगा जब हमारा ई वन होगा, है ना? अगर ई हमारा ज़ीरो हो गया तो फिर हम क्या कहेंगे कि जो हमारा आउटपुट वाई है वो हमेशा ज़ीरो ही चलता रहेगा, ये सारे इनपुट से हमारा किसी से को मतलब ही नहीं रह जाएगा। आई थिंक आप लोग समझ पा रहे होगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है ना? क्योंकि अब देखो अगर आपने ई को ज़ीरो पुट कर दिया, जैसे आपने ई को ज़ीरो पुट करा, चार एंड गेट है, चारों के चारों एंड गेट में एक एक इनपुट ज़ीरो फिक्स हो जाएगा। जैसे ही चारों एंड गेट में एक एक इनपुट ज़ीरो फिक्स होगा तो फाइनली क्या आएगा भाई, एंड गेट में तो फिर बाकी इनपुट से तो कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा, ठीक है? एक इनपुट अगर ज़ीरो होगा तो बाकी से मेरा मतलब ही नहीं है, आउटपुट हमेशा ज़ीरो ही आएगा। तो बस वही सारे जीरो ही आएँगे और आउटपुट हमारा ज़ीरो ही आना शुरू हो जाएगा। और समझ रहे हो ना भाई, चार आउटपुट आए एंड गेट से, वो चारों चारों ज़ीरो आ गए। अब ये सारा कुछ और गेट में गया है, तो और गेट में आपने चारों इनपुट ज़ीरो दे दिए हैं, तो ठीक है भाई, चार इनपुट का और गेट था, चारों इनपुट ज़ीरो है, तो आपको पता आउटपुट ज़ीरो आना ही आना है। नहीं समझ पा रहे होगे आप लोग, मैंने बहुत बार रिपीट कर दिया, टाइम वेस्ट होगा और कुछ नहीं, आप चीजों को पकड़ गए होगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। और जो अगला सर्किट था, हमने ये ये वाला जो था, ठीक है, तो मैंने अभी आपको ये इंप्लीमेंट कर दिया, ठीक है, ये चीज तो इंप्लीमेंट हमने कर ही दी है, let me show you properly, ठीक है। ये जो हमने ये जो डब्बा बनाया था, ये ब्लैक बॉक्स था, तो इस ये ब्लैक बॉक्स गेट्स वगैरह की हेल्प से मैंने प्रॉपर बना करके दिखाया, वो ये था, ठीक है। मतलब enable pin active low, enable pin active high के लिए मैंने आपको यहाँ बना करके दिखा दिया है। Let me copy this, okay, थोड़ा नीट एंड क्लीन हो जाएगा सारा काम। हाँ जी, तो ये बैठा है जी हमारा ये, तो ये मैंने इसकी इम्प्लीमेंटेशन आपको दिखाई है, ठीक है जी। तो थोड़ा और बड़ा कर देते हैं इसको, ये बड़ा ही नहीं हो रहा है एक्चुअली, लो हाँ अब ठीक है, ठीक है। तो इसकी मैंने इम्प्लीमेंटेशन दिखा दी आपको कि एक्टिव हाई होगा तो कैसे काम होगा। अच्छा तीसरा क्या होगा भाई, इनेबल पिन ही खुद उड़ी पड़ी है, तो ये देखो भाई तीसरे वाले को भी मैं कॉपी करके ले आता हूँ और उसको मैं नेक्स्ट स्लाइड पे समझाता हूँ। पेस्ट, हाँ जी ये है हमारे पास। अच्छा जी इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। हाँ जी तो ये रहा हमारा सर्किट।
जस्ट सेकेंड, हाँ जी, तो अब देखो ध्यान से, अब सब कुछ नीट एंड क्लीन नजर आएगा आपको। तो ये अगर हमारे पास है, ठीक है, अगर ऐसा कुछ है हमारे पास, इसमें कोई इनेबल पिन का चक्कर नहीं है, तो तुम यहाँ से हटा दो, उसमें क्या टेंशन है भाई, लो ये सारे हटाओ यहाँ से, इनेबल पिन का चक्कर ही हटाओ बस। तो अब जो भी एंड गेट्स हैं, हर एक एंड गेट में तीन तीन इनपुट्स हैं, ठीक है, तो ये सब हटा दो। और ये पूरा सर्किट अब आई थिंक आपको अच्छे से नजर आ रहा होगा, ठीक है। हाँ जी, तो क्या क्या मिसिंग था भाई ये देख लेते हैं। S one bar S naught bar आया था ना शायद साथ में, हाँ ये भी ले लेते हैं। देख लो ना भाई, देखो जीरो जीरो दोनों, फिर ये जीरो और फिर ये वन, फिर ये वन और फिर ये जीरो और फिर वन और फिर ये वन, ठीक है। तो सारे हो चुके हैं और I zero I one I two I three हमारे पास चल ही रहा है। और फाइनली हम आउटपुट वाई देख लेंगे जो भी आ रहा होगा, ठीक है। तो ये, ये सबसे सिंपलेस्ट था, ठीक है। इनेबल पिन का चक्कर ही खत्म कर दिया मैंने, आई थिंक समझ पा रहे होगे आप लोग, ठीक है जी। तो अब ये देखो, अब यहाँ पे अगर मैं बोलूं आपको कि express Y in terms of these input and, uh, select lines, तो आप क्या बोलोगे? सिंपल, अब आपको कोई टेंशन ही नहीं है। देखो जब दोनों जीरो हैं तो आई जीरो बाहर आता था ना, तो आप बोलोगे S one bar S naught bar I zero plus S one bar S naught I one plus S one S naught bar I two plus S one S naught I three, ठीक है। ये हो गया जी हमारे पास, uh, you can say y, y in terms of, uh, this, ठीक है। तो ये Multiplexer अगर आपके पास आए तो यहाँ पे I zero I one I two I three कुछ भी दे देंगे, एस वन एस नॉट दे देंगे, तो आप इस तरह से लिख सकते हो। मेरे ख्याल से किसी को कोई डाउट नहीं आ रहा होगा, क्योंकि जब दोनों एस वन एस नॉट दोनों जीरो है तो आई जीरो बाहर आएगा, जब एस वन जीरो है एस नॉट वन है तो I one बाहर आएगा। समझ पा रहे हो ना? देखो जीरो जीरो होगा तो फिर ये बाहर आएगा, है ना। अच्छा जी, फिर जीरो वन होगा तो फिर ये बाहर आएगा, उसके बाद फिर वन जीरो होगा तो ये बाहर आएगा, ठीक है। और फिर जब दोनों वन होंगे, जब दोनों वन होंगे तो I three बाहर आएगा। तो वही हमने लिख दिया बस, और क्या है। तो I think पकड़ गए होगे आप लोग, मेरे ख्याल से और ज्यादा बोलने का कोई फायदा नहीं है, सिंपल टाइम वेस्ट है और कुछ नहीं। तो आपको अब चीजें अच्छे से समझ में आ गई होंगी कि Multiplexer एग्जैक्टली है क्या चीज।
ठीक है, तो Multiplexer एक कॉम्बिनेटोरियल सर्किट है जिसमें two to the power n input line है, एन सिलेक्ट लाइन है, एक इनेबल पिन है और एक आउटपुट लाइन है। इनेबल पिन हमारी ऑप्शनल है, लगाओ ना लगाओ कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। और इस, इस सिलेक्ट लाइन क्यों कह रहे हैं, क्योंकि these are use to select, ठीक है, these select lines are use to select which input will appear on output, ठीक है, which input line will appear on output, ये, ये सिलेक्ट लाइन का काम है। तो अब अगर हमारे पास एन सिलेक्ट लाइंस होंगी तो उसकी हेल्प से हम लोग टू पावर एन कॉम्बिनेशन बना सकते हैं ना, तो हर एक कॉम्बिनेशन एक एक इनपुट लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है। आई थिंक समझ पा रहे होगे आप लोग, ठीक है जी। चलो डेट्स इट, इतने रखते हैं इस लेक्चर में, और फिर नेक्स्ट लेक्चर में आकर के थोड़ी और बातें मैं आपके साथ करूंगा, ठीक है जी। चलो नोट डाउन कर लो, ये सारे सर्किट्स वगैरह बना लो अच्छे से। ओके, सो आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा और अच्छे से आप चीज़ों को समझ पाए होंगे। मैंने मेरे ख्याल छोटा करके सारा एक स्क्रीन पे आपको दिखाई दिया था ऑलरेडी, ठीक है। हाँ, तो ये सब तो आप मेरे ख्याल नोट डाउन कर ही चुके थे। अच्छा जी, ये भी आप कर चुके होगे और ये भी आप कर चुके होगे, ठीक है। तो ये तो हो गया बिना इनेबल पिन के, ये हो गया एक इनेबल पिन एक्टिव हाई के साथ, और ये हो गया, अ, इनेबल पिन एक्टिव लो के साथ। ये जो मैंने सर्किट बनाया एक्टिव लो के साथ, क्यों? क्योंकि इनेबल पिन का बार लेकर के मैंने इनपुट में डाला था। मेरे ख्याल से पकड़ गए होगे आप लोग, ठीक है। तो ये जो ब्ल-, ये डब्बे थे, ये ब्लैक बॉक्स था, ये डब्बा था, ये डब्बा एग्जैक्टली है क्या, ये मैंने आपको अब ऐसे दिखा दिया, ठीक है। AND gate, not gate और गेट, ये सबको मिला करके हमने बना रखा है। पकड़ गए होगे आप लोग, ठीक है। चलो ठीक है जी, डेट्स इट। तो इतना रखते हैं इस लेक्चर में, बाकी बातें नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, thank you so much, bye bye. Hello everyone, अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद आ रहा है तो वीडियोस को लाइक करते रहा करो, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना। अगर आप मुझे फाइनेंशियली हेल्प करना चाहते हो तो डोनेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जो भी अमाउंट डोनेट करना चाहो वो कर सकते हो। और अगर आप मेरा चैनल कंप्यूटर पे या पीसी पे देखते हैं तो ऊपर राइट कॉर्नर में आपको क्यूआर कोड दिख जाएगा, आप जो भी अमाउंट डोनेट करना चाहो वहां से भी कर सकते हो। यूपीआई आईडी ओपन हो जाएगी, मतलब यूपीआई आईडी है वो, आप किसी भी पेमेंट ऐप से पेटीएम या जो भी है आप स्कैन कर सकते हैं और मेरे को अमाउंट डोनेट कर सकते हैं। अब कई सारे स्टूडेंट्स के मन में आ सकता है कि सर आप डोनेशन के लिए क्यों कह रहे हो, इट्स जस्ट बिकॉज मेरा चैनल सिर्फ और सिर्फ डोनेशंस पे चलता है। ओके, मैं कोई पेड कोर्स नहीं चलाता और मैं किसी भी स्टूडेंट से एक पैसा नहीं मांगता। ओके, मैं, मेरा जो फिलोसफी है वो बिल्कुल गुरु वाली है। जैसे पहले टाइम में इंडिया का जो कल्चर था वो यही था कि, अ, गुरु होते थे और शिष्य, तो शिष्य गुरु को जो भी देते थे गुरु सिर्फ गुरु दक्षिणा समझ के उसको रख लेते थे। तो बिल्कुल वैसे ही मैं चलता हूँ, आपको जो अमाउंट डोनेट करना है आप वो कर सकते हो, वो मेरे लिए सबसे सफिशिएंट है, है ना, मेरे को और उससे ऊपर कुछ नहीं चाहिए। ओके ठीक है, चलो thank you so much, bye bye.